दोस्तों, reliance power की बात करें तो यहाँ पे बहुत बड़ी चौंकाने वाली खबर निकल के आ रही है। reliance power में एक बोर्ड के अंदर ज़बरदस्त बदलाव होता हुआ दिखाई दिया है। बहुत सारी यहाँ पे इस्तीफे लिए गए हैं और बहुत सारी नई अपॉइंटमेंट हुई है, या यूँ कह सकते हैं कि पूरा का पूरा बोर्ड ही बदल दिया गया है। अब आपको ये पता ही होगा कि अनिल अंबानी इस बोर्ड के सदस्य नहीं है, फिलहाल वो कोई भी पोजीशन होल्ड नहीं करते कंपनी के अंदर। और अब जैसे कि पिछले दिनों जो एक बड़ा एक झटका लगा कंपनी को, जहाँ पे solar energy corporation of India की तरफ से इनके ऊपर ब्लेम लगाया गया कि उन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट पेश करके सरकारी टेंडर हासिल किया है बैटरी एनर्जी स्टोरेज का, जिसकी वजह से हो सकता है कि ये गाज गिरी हो पूरे बोर्ड के मेंबर के ऊपर। तो बहुत बड़ी अपडेट है जिसको अच्छे से हम वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे, किसकी किसकी नई अपॉइंटमेंट हुई है और क्या है उनका अनुभव और आगे अब किस तरह से कंपनी आगे बढ़ेगी, क्योंकि एक के बाद एक बहुत सारे घटनाक्रम निकल के आ रहे हैं। क्या reliance power में इस समय निवेश की संभावना है या फिर यहाँ से निकल जाना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले गुरुवार के कारोबार की बात कर ले तो देख सकते हो कि reliance power में 36.01 पर क्लोजिंग थी, 1.23% की गिरावट देखने को मिली। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो इस महीने की शुरुआत में 43.03 के आसपास स्टॉक था, जहाँ पे 2.56% की शानदार तेज़ी बनी। लेकिन उसके बाद 4 और 5 नवंबर को दो दिन स्टॉक के अंदर गिरावट हुई और स्टॉक आ गया फिर से 41 के आसपास, जहाँ पे लगभग देख सकते हो कि 4% के आसपास की गिरावट हुई। उसके बाद 6 और 7 नवंबर दो दिन इसने फिर से पॉजिटिव क्लोजिंग दी, जिसकी वजह से स्टॉक जो 41 के आसपास है तो वो फिर से 43 पर चला गया और इसके दौरान करीब 5% की शानदार तेज़ी हमने देखी है। तो बाज़ार में रिकवरी का माहौल बना, स्टॉक ने बेहतर किया, लेकिन उसके बाद भयंकर गिरावट का दौर शुरू हुआ और 5 ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक गिरते हुए देख सकते हो कि 35 पर आ गया। जो स्टॉक 43 पर चला गया था वो 35 पे आ गया और इस दौरान बहुत बड़ी गिरावट हुई है। करीब यहाँ पे देख सकते हो 20% के आसपास की भारी गिरावट देखने को मिली है सिर्फ 5 ट्रेडिंग सेशन में। तो अब देख सकते हो कि एक तो इसके अंदर बैड न्यूज़ और दूसरी तरफ देखें तो बाजार का माहौल बिगड़ा हुआ। वैसे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले 5 सालों में इसने 798% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। पिछले 3 सालों में भी 161% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। पिछले एक साल की बात करें तो 61% का इसने शानदार रिटर्न दिया है और पिछले 3 महीनों में 20% की तेज़ी बनी है। लेकिन पिछले एक महीने में यहाँ पे 19% की गिरावट हो चुकी है और वन डे के हिसाब से भी 1.5% की गिरावट है। तो यहाँ पे मैनेजमेंट में बहुत सारे बदलाव हुए, उसमें देख सकते हो कुछ नई अपॉइंटमेंट हुई है। तो देख सकते हो कि यहाँ पे डॉक्टर विजय लक्ष्मी के गुप्ता की नई अपॉइंटमेंट हुई है और वो डायरेक्टर होंगे अब कंपनी के अंदर। 15 नवंबर 2024 से उनका कार्यकाल शुरू हुआ है। अब वो देख सकते हैं एडिशनल डायरेक्टर के तौर पे और एज ए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर वो अपना कार्यकाल पूरा करेंगे। 5 साल के लिए उनको यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो कि उनका कार्यकाल इस समय अप्रूव किया गया है। तो यहाँ पे देखिए डॉक्टर विजय लक्ष्मी गुप्ता फिलहाल किसी भी कंपनी में बोर्ड के सदस्य के तौर पे नहीं है। सेबी के रूल्स के तहत उन्होंने कहीं और अपनी कोई पोस्ट नहीं ली हुई है। दूसरी जो अपॉइंटमेंट हुई है ये भी डायरेक्टर के तौर पे है श्री सचिन मोहापात्रा, इनकी अपॉइंटमेंट हुई है और 15 नवंबर 2024 से यानी कल से उनका भी कार्यकाल शुरू हुआ है। तो ये देखिए एडिशनल डायरेक्टर और non executive non independent director के तौर पे इनकी अपॉइंटमेंट हुई है। ये भी किसी और कंपनी से जुड़े हुए नहीं है, सेबी के रूल्स के तहत वो देख सकते हो कि फ़िलहाल उनकी जो पोस्ट है वो सिर्फ reliance power के प्रति वो इस समय अपनी समर्पित है पूरी तरह से। तीसरी जो अपॉइंटमेंट हुई है ये भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में, वो है श्री हरमनजीत सिंह नेगी, इनकी अपॉइंटमेंट हुई है और 15 नवंबर 2024 से इनका भी कार्यकाल शुरू हुआ है। और ये भी देखिए additional director non executive non independent director के तौर पे इनको अपॉइंट किया गया है। फिलहाल किसी भी कंपनी में इनकी कोई भी पोस्ट नहीं है, यानी आप देख सकते हो कि reliance power में ही इन्होंने बोर्ड के सदस्य के तौर पे अपॉइंटमेंट अपनी ली है। अब यहाँ पे कोई इस्तीफे हुए, सामूहिक इस्तीफे हुए, देख सकते हो इसमें डायरेक्टर के तौर पे श्री सतीश सेठ, इनका रेजिग्नेशन हुआ है पंद्रह नवंबर 2024 को। और देख सकते हो कि इसके पीछे जो रीज़न है वो रीज़न तो नहीं बताया गया है। दूसरे डायरेक्टर की जो यहाँ पे रेजिग्नेशन मिली है वो है श्री पुनीत नरेंद्र गर्ग, इनका भी इस्तीफा हुआ पंद्रह नवंबर 2024 को। इसके पीछे का रीज़न नहीं बताया गया कि क्यों इस्तीफा दिया उन्होंने। तीसरा जो रेजिग्नेशन हुआ है वो है डायरेक्टर के तौर पे श्री राजा गोपाल कोरथापल्ली, इनका भी रेजिग्नेशन पंद्रह नवंबर 2024 को ही हुआ है और इसके पीछे की भी वजह नहीं बताई गई है। और जो चौथा यहाँ पे इस्तीफा हुआ है वो है श्रीमती मंजरी अशोक कांकेर, इनका रेजिग्नेशन हुआ है पंद्रह नवंबर 2024 को। और इसके पीछे अगर आप देखें तो ये देख सकते हो कि ये रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के बोर्ड के भी ऑलरेडी मेंबर है। इसके अलावा ये ऑडिट कमेटी के चेयरपर्सन भी है। तो रिलायंस कंपनी की अलग अलग कमेटियों में इन, इन्होंने अपनी पोजीशन ले रखी थी और अब देख इनका इस्तीफ़ा हो चुका है। इन्होंने भी इस्तीफ़े की वजह नहीं बताई कि क्यों इन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। एक और यहाँ पे इस्तीफ़ा हुआ है वो है श्रीमती छाया वीरानी, इनका भी रिजिग्नेशन हुआ है पंद्रह नवंबर 2024 को। तो इस तरह से देखो कि ये कंपनी के अंदर करीब पाँच इस्तीफ़े हुए। छाया वीरानी की बात करें, ये भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है बोर्ड रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के और उनके पास वो चेयरपर्सन भी है, स्टेक होल्डर है रिलेशनशिप कमेटी के और corporate social responsibility sustainability committee के। और इसी तरह से उनकी कुछ जिम्मेदारियाँ थी, अब वो जिन उन सारी जिम्मेदारियों से पदमुक्त हो चुके हैं। अब जो नई अपॉइंटमेंट हुई है देख सकते हो इसमें डॉक्टर विजय लक्ष्मी के गुप्ता, तो वो देख सकते हो कि पहले सेक्रेटरी डिफेंस फाइनेंस और फॉर्मर मेंबर थे फाइनेंस टेलीकॉम कमीशन के और काफ़ी उनके पास अनुभव है। अब उनको reliance power के बोर्ड में शामिल किया गया है। तो 1974 में अपने कैरियर की शुरुआत की थी उन्होंने Indian defence account service officer के तौर पे।
दूसरी जो अपॉइंटमेंट है इसमें देखिए कि सचिन मोहापात्रा, उनका एज इस समय 57 ईयर है और उन्होंने काफ़ी अनुभव निकाला है अपना। वो होल टाइम डायरेक्टर के तौर पे थे और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे शासन पावर लिमिटेड सब्सिडीज कंपनी में रिलायंस पावर की। उन्होंने काफ़ी वहाँ पे अपनी सेवाएं दी है, उनकी वजह से कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ की है और कंपनी इस समय कर्ज मुक्त हुई है, तो उनको बोर्ड के अंदर अब इस समय शामिल किया गया है। उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत एनटीपीसी कंपनी से की थी। अठारह साल तक उन्होंने एनटीपीसी में सेवाएं दी। उसके बाद उन्होंने रिलायंस पावर को जोड़ा और रिलायंस पावर में भी उन्होंने अपना काफ़ी अच्छा समय निकाला है। तो ये जो पूरा मामला बना है, ये सामूहिक इस्तीफे हुए और नई अपॉइंटमेंट, इसके पीछे सारा का सारा रीज़न जो बन रहा है वो यही बन सकता है कि अनिल अंबानी की कंपनी रिलायंस पावर के ऊपर तीन साल का बैन लग चुका है। अब वो solar energy corporation of India की तरफ से कोई भी बिड होगी उसमें शामिल नहीं हो सकते। उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है कि उन्होंने फर्जी बैंक गारंटी डॉक्यूमेंट पेश किए गए थे और उसके माध्यम से उन्होंने वो टेंडर हासिल किया था, तो गलत तरीके से टेंडर लिया, वो टेंडर भी उनके हाथ से निकल चुका है और तीन साल के लिए बैन भी लग चुका है। और यहाँ तक कि अब उनके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग की भी कार्रवाई कंपनी करने जा रही है। इसके लिए सो कुछ नोटिस जारी किया गया है जिसका जवाब अनिल अंबानी को देना होगा। फिलहाल अनिल अंबानी इस बोर्ड में नहीं है तो उनकी तरफ से तो देख सकते हो कि हम उनको क्लीन चिट दे सकते हो क्योंकि वो बोर्ड के मेंबर नहीं थे, लेकिन बोर्ड के सदस्यों के ऊपर गाज गिरी है। अब आगे देखना होगा कि क्या संभावना बनती है, लेकिन अनिल अंबानी के लिए अभी भी मुसीबतें कम नहीं हो रही है। ये एक बड़ा प्रोजेक्ट हाथ से चला गया है। अब देख सकते हो कि क्लीन एनर्जी के पोर्टफोलियो में कंपनी आगे बढ़ना चाहती है और इसके लिए ग्लोबल मार्केट में भी अपनी तेज़ी से अपनी स्थिति को मजबूत कर रहे हैं। लेकिन अब देख सकते हो एक बड़ा टेंडर हाथ से निकल गया स्टोरेज का, अगर ये मिल जाता तो कंपनी का कारोबार और तेज़ी से बढ़ता। लेकिन अब देखना होगा आगे जाके क्या संभावना बनती है। फिलहाल बहुत बड़ी प्रॉब्लम तो है कंपनी के अंदर, तभी इतनी बड़ी बदलाव हुई है। ऐसी बड़ी बदलाव हम कभी देखते नहीं इतने साथ में एक साथ इस्तीफे और नई अपॉइंटमेंट। तो देखना होगा आगे क्या संभावना बनती है। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.